नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आपका हमारे pinnacle career institute के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। हमारा जो कल का टॉपिक था वो था आपका पुलिस प्रशासन, यानी हमारा जो मध्य प्रदेश है, हमारा जो राज्य है, यहाँ का पुलिस प्रशासन किस प्रकार से है, या पुलिस प्रशासन के दृष्टिकोण से कितने रेंज में बांटा गया है हमारे राज्य को, कितने जोन हैं, आईजी रेंज कितने हैं, डीआईजी रेंज कितने हैं, ये सारी चीज़ कल हमने डिस्कस की। हमारा जो आज का टॉपिक है यह है आपका मध्य प्रदेश की जनगणना। भाई आपका बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, इसको ध्यान से समझना है कि हमारी जो मध्य प्रदेश की जनगणना है, ठीक है, किस प्रकार से है, कितनी जनसंख्या है, यहाँ का जनसंख्या घनत्व कितना है, फिर आपका वृद्धि दर कितनी है जनसंख्या, लिंगानुपात कितना है, जनसंख्या कितनी है, महिलाएं पुरुष, ये सारी चीज़ें हमारी आज की वीडियो में डिस्कस करनी है, ठीक है। तो भाई हमारा टॉपिक जो है मध्य प्रदेश की जनगणना, इस पे भाई आपको ध्यान देना है जनगणना। सबसे पहले तो भाई इस चीज़ को समझो आप, जनगणना क्या है, ठीक है, तब समझेंगे भाई हमारे मध्य प्रदेश की जनगणना। देखो, एक निश्चित समय अंतराल में भाई, एक निश्चित समय अंतराल में, भाई मैं किसकी बात कर रहा हूं, समय के अंतराल से बात कर रहा हूं कि भाई एक निश्चित समय अंतराल में जितनी भी जनता है, जितनी भी, वो देश की बात करूं मैं या किसी राज्य की बात करूं, तो वहां की जितनी भी जनता है उनकी आधिकारिक रूप से गणना करना, उनको गिनना, उनकी गिनती करना, वो कहलाती है आपकी जनगणना। लेकिन कंडीशन क्या रखा भाई मैंने, एक निश्चित समय अंतराल में आपके पास एक समय रहेगा, जैसे भाई अभी वर्तमान में 10 साल, कि हमारे देश में प्रत्येक 10 साल के अंतराल से जितनी भी यहाँ की जनता है उन सभी की गिनती होती है, गणना होती है, तो वो चीज क्या कहलाती है आपकी जनगणना। तो ये आपको भाई समझ में आ गया होगा, ठीक है। आगे बढ़े हम मध्य प्रदेश की जनगणना, तो थोड़ा सा भाई आपको भारत की पहले समझना पड़ेगा, ठीक है। भाई जनगणना के इतिहास की बात करें तो सबसे पहले जनगणना की जो शुरुआत हुई है ये हुई है 1872, और आपके ये थे आपके लॉर्ड मेयो, ठीक है, ये आपके गवर्नर थे, गवर्नर जनरल अंग्रेजी। तो 1872 में जनगणना की शुरुआत हुई है भाई, ठीक है। और आपके जो जनगणना निदेशक थे वो कौन थे, लॉर्ड मेयो। लेकिन 1872 ये अभी वर्तमान में हमारी जनगणना नहीं है भाई, यानी 1872 से हमारी जनगणना की गिनती नहीं होती है। जैसे 1872 से आप अगर काउंट करने जाओगे तो जो जनगणना है भारत की, मध्य प्रदेश की नहीं भारत की, वो है आपकी 15वीं जनगणना। लेकिन एक निश्चित रूप से या नियमित जनगणना की बात करें कंटिन्यू, ठीक है, क्योंकि 1872 के बाद 82 में होना था, लेकिन नियमित जो जनगणना है वो शुरू हुई है आपके अठारह सौ इक्यासी से, और ये हैं आपके लॉर्ड रिपन। भाई ये नाम आप सुन चुके हो पहले भी, याद करो मैंने स्थानीय स्वशासन पढ़ाया है आपको, तो वहां मैंने नाम लिया था भाई अठारह सौ बयासी में स्थानीय स्वशासन की शुरुआत किसने की थी? लॉर्ड रिपन। और वही व्यक्ति ने अठारह सौ इक्यासी में जनगणना की शुरुआत किया। दोनों में बहुत अंतर है भाई। जब आप आधुनिक इतिहास पढ़ोगे भारत का तो वहां पता चलेगा आपको लॉर्ड मेयो का जनगणना करवाने का उद्देश्य अलग था। इसकी जनगणना कराने का उद्देश्य यह था कि भाई भारत में से कितने लोग बचे हैं जिनसे हमारे कारखाने चल सकें, हमारे उद्योग चल सकें, हमारे धंधे चल सकें, इसलिए इनको गिनो भाई। भाई आप भारत की जनसंख्या गिनोगे तभी तो पता चलेगा कितने और मजदूर हमको मिलेंगे काम करने के लिए, कितने और गुलाम मिलेंगे काम करने के लिए। इस उद्देश्य से इसने गिनवाया। लेकिन लॉर्ड रिपन का कहना था भाई, इस व्यक्ति ने स्थानीय स्वशासन की शुरुआत भी किया था, इसका कहना था भाई इनको जीने का अधिकार तो दो। ठीक उसी प्रकार लॉर्ड रिपन कहता है भाई भारतीयों को गिनो, इनकी गिनती करो, कहीं ऐसा ना हो कि भारतीयों का वंशज ही खत्म हो जाए, इनका वंश ही आगे का खत्म हो जाए। क्योंकि उस समय भाई जानवरों से बदतर हालत करके रखी है अंग्रेजों ने भारतीयों की। तो उसका उद्देश्य यही है कि भाई कम से कम इनकी गिनती करवाओ, कितने भारतीय बचे हैं, ऐसे कितने लोग हैं जो जिंदा हैं अभी, कहीं ऐसा ना हो भारतीयों का भाई पूरा के पूरा अस्तित्व ही नष्ट हो जाए। इस उद्देश्य से अठारह सौ इक्यासी में इसने जनगणना करवाया और यही भारत की नियमित जनगणना है। इसके हिसाब से देखोगे तो भारत की जो जनगणना है वो है आपकी चौदहवीं जनगणना, लेकिन मानते कौन सी है? पंद्रहवीं। लेकिन कायदे से देखा जाए तो भाई कौन से नंबर की आपकी चौदहवीं जनगणना। तो ये थोड़ा सा इतिहास है भाई, ये आपको ध्यान रखना है कि शुरुआत किसने किया, लॉर्ड रिपन अठारह सौ इक्यासी। कि भाई एक निश्चित समय अंतराल में भाई अब इनको गिनवाते रहो आप, हर दस साल, दस साल के अंतराल से गिनवाना है। तो वो जो आपका गिनना है वो आपकी जनगणना अठारह सौ इक्यासी लॉर्ड रिपन के कार्यकाल से भाई शुरू हुई है आपकी जनगणना। ठीक है, तो ये तो भाई जनगणना की शुरुआत देखा हमने। अब वर्तमान में भाई जैसे मैंने बोला भारत की जो जनगणना कौन से नंबर की, चौदहवीं। मध्य प्रदेश की बात करें भाई तो मध्य प्रदेश का पुनर्गठन कब हुआ? उन्नीस सौ छप्पन।
तो 1956 से आप अगर जनगणना उठा के देखोगे तो मध्य प्रदेश की जो है आपकी, ये है छठवीं जनगणना, छठवें नंबर की जनगणना है आपकी। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, कि वर्तमान में जो मध्य प्रदेश की जनगणना है कौन से नंबर की है आपकी? 2011 वाली। अच्छा, जनगणना हुई कब थी भाई? पिछली बार कब हुई थी? 2011 में, तो ये भी ध्यान में रखना है। और अब कब होगी? 2021 में, बस होने ही वाली है अगले साल से भाई, ठीक है। तो मध्य प्रदेश की कौन से नंबर की है? छठवीं नंबर की, ठीक है। इसके बाद याद रखना है कि जनगणना का जो विषय है, ठीक है भाई, जनगणना का जो विषय है, जैसे भाई हमारा जो देश है ये राज्यों का संघ है, यानी केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों अलग-अलग हैं, लेकिन कुछ विषय ऐसे हैं हमारे देश में जो दोनों के अंतर्गत आते हैं, केंद्र के अंतर्गत भी राज्य के अंतर्गत भी, उसको बोलते हैं समवर्ती सूची। समवर्ती सूची या समवर्ती विषय वो होते हैं जिनमें भाई केंद्र का अधिकार भी होता है, राज्य का भी होता है, ठीक है। और एक जिसपे सिर्फ केंद्र का अधिकार है और एक विषय जिसपे सिर्फ राज्य का है, तो तीन विषय होते हैं भाई। तो जनगणना जो है ये विषय है सिर्फ केंद्र सरकार का, ठीक है भाई, आप ये याद रखोगे कि जनगणना का जो विषय है केंद्र सरकार के अंतर्गत आता है, आर्टिकल नंबर 246, यानी किस अनुच्छेद के अंतर्गत जनगणना होती है? 246 के अंतर्गत। हमारा जो संविधान का अनुच्छेद है, जो आर्टिकल है भाई, कौन सा है? 246। इसके अंतर्गत जनगणना होती है और जनगणना का विषय किसके अंतर्गत आता है? केंद्र सरकार के। लेकिन जब भी जनगणना होती है उन जनगणनाओं में मदद करने का काम जो है, सहायता करने का काम जो है केंद्र सरकार का, वो कौन करेगा भाई? राज्य सरकार। राज्य सरकार का तो विषय नहीं है, लेकिन भाई मदद तो कर सकती है भाई, वो सहायता तो करेगी, ठीक है। तो ये जो विषय है केंद्र सरकार का, अनुच्छेद नंबर 246 की जनगणना करवाता कौन है? तो कौन करवाता है आपका? केंद्र सरकार। किस अधिकार के अंतर्गत? अनुच्छेद नंबर 246। मदद कौन करेगा आपका? राज्य सरकार। तो ये भाई आपका हो गया विषय किसके अंतर्गत होती है, कौन करवाता है। आया समझ में? शुरुआत कब हुई? 1881 लॉर्ड रिपन। मध्य प्रदेश की कौन सी जनगणना है? छठवीं नंबर की जनगणना है। तो जब आपकी 2011 में जनगणना हुई तो आपके जो जनगणना निदेशक थे, जिनको जनगणना का काम सौंपा गया था, ठीक है, भारत में भाई जो भारत में जनगणना का काम सौंपा गया था, ठीक है, वो थे आपके सीएम चंद्रमौली। भाई नाम याद रखोगे आप, सीएम चंद्रमौली, ये आपके जनगणना आयुक्त थे, जनगणना निदेशक। और अगर एमपी में पूछा जाए तो सचिन सिन्हा, ठीक है, मध्य प्रदेश में कौन थे भाई आपके जनगणना आयुक्त? सचिन सिन्हा। और भारत के पूरे ऑल ओवर इंडिया की बात करें तो कौन थे आपके? सीएम चंद्रमौली। तो ये दोनों आयुक्त का नाम याद रखोगे भाई आप, मध्य प्रदेश के भी और भारत के भी। ठीक है, तो 2000 जनगणना जब हुई 2011 में, तो उसके जो आंकड़े थे कि भाई कितने लोग हैं, वो आंकड़े सबसे पहले जारी किए भाई। अनंतिम बोलते हैं इसको, अनंतिम का मतलब अभी अंतिम आंकड़े नहीं है, अन अंतिम, अंतिम से पहले की बात मैं कर रहा हूं। ठीक है, तो जो अनंतिम आंकड़े हैं भाई आपके, ये आंकड़े आए थे आपके 31 मार्च 2011 को कि भाई जो भारत की जनगणना है आपके मध्य प्रदेश की जो जनगणना हुई उसके अनंतिम आंकड़े, अंतिम से पहले जो आंकड़े आए हैं सबसे पहले वो कब आए? 31 मार्च 2011। और अंतिम आंकड़े आपसे पूछा जाए कब आए तो ये है आपके 10 जून 2013। कहीं कहीं भाई आपको 30 अप्रैल भी मिलेगा। ठीक है, तो 30 अप्रैल पे ध्यान नहीं देना है भाई। अंतिम आंकड़े कब जारी हुए आपके? 10 जून 2013 को, और अनंतिम 31 मार्च 2011। तो जब अंतिम आंकड़े आए भाई कब आए? 10 जून 2013 को। तो इस आंकड़े के तहत आपके जो एमपी की जनसंख्या है ये आपकी सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हजार आठ सौ नौ। ठीक है, ये मध्य प्रदेश की जनसंख्या है भाई। हमारा जो मध्य प्रदेश राज्य है इसकी जनसंख्या कितनी है भाई? ठीक है, सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हजार आठ सौ नौ, सात छब्बीस छब्बीस आठ सौ नौ से आप याद कर लेना इसको। ठीक है भाई, अब ये तो याद करना ही पड़ेगा ना भाई, इसकी तो कोई ट्रिक हो नहीं सकती याद की, और हर चीज में ट्रिक ढूंढोगे तो भाई जिंदगी में सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। आया ना समझ में? ठीक है, तो ये चीजें आपको ध्यान में रखना है। और दूसरी बात भाई आपके मध्य प्रदेश के current affairs की, यानी जो अपडेटिंग होती है भाई, इतना काम आप खुद भी कर सकते हो भाई। यहां पे आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हो, कोई टेंथ ट्वेल्थ ट्वेल्थ में नहीं हो आप, तो इतना भाई हम खुद भी कर सकते हैं, उसको अपडेट आप कर सकते हो। ठीक है, क्योंकि यहां अपडेट करवाते बैठेंगे तो भाई 4 से 5 महीने अकेले एमपी को लगेगा। अकेले एमपी 4 से 5 महीने पढ़ोगे, ओवर एज होके वैसे ही एग्जाम से बाहर हो जाओगे आप। तो इतना काम आप खुद कर सकते हो, आपको ज्ञान बगराने की जरूरत नहीं है। आया समझ में? कई लोग हैं भाई जो ज्ञान बगराते हैं जबरन, उनको मैं बोल रहा हूं ऐसा, तो ये ध्यान रखोगे आप। ठीक है, इतना काम खुद भी कर सकते हैं अपन। तो मध्य प्रदेश की जनसंख्या के जो अंतिम आंकड़े आए थे भाई उसके हिसाब से कितनी है? सात छब्बीस छब्बीस आठ सौ नौ, यानी सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हजार आठ सौ नौ, ये आपकी जनसंख्या है। और अगर भारत की जनसंख्या के हिसाब से देखा जाए तो पांच दशमलव नौ नौ प्रतिशत, मतलब लगभग छह परसेंट जो जनसंख्या है भारत की वो कहाँ रहती है? आपके एमपी में रहती है। <clears throat> यानी पूरे भारत की जितनी जनसंख्या है ना उसकी छह परसेंट जनसंख्या भाई कहाँ रहती है? हमारे मध्य प्रदेश में रहती है। कितने लोग हैं? तो इतने लोग आपको याद रखना है। और पूरे विश्व में मात्र 18 देश ऐसे हैं जिनकी जनसंख्या मध्य प्रदेश से ज्यादा है। सोच लो आप, मध्य प्रदेश तो जबकि अपना राज्य है भाई, लेकिन पूरे दुनिया में जितने भी देश हैं उनमें 18 देश ऐसे हैं जिनकी जनसंख्या मध्य प्रदेश की जनसंख्या से ज्यादा है, बाकी सभी की जनसंख्या कम है। तभी तो भारत देख लो भाई आज दूसरे नंबर पे है, कायदे से भाई पहले ही नंबर पे है, क्योंकि चीन का क्षेत्रफल तो देखो आप और भारत का कहां। ठीक है, तो 18 देश ऐसे हैं जिनकी जनसंख्या एमपी से ज्यादा है, बाकी सभी की कम है। भारत का कितना परसेंट है? तो पांच दशमलव नौ नौ, यानी लगभग छह परसेंट जनसंख्या भाई कहां रहती है? आपके एमपी में रहती है। ठीक है, तो ये भाई आपकी 2011 के आंकड़े हमने देखे। ठीक है, कितना है? सात छब्बीस छब्बीस आठ सौ नौ। इससे पहले जनगणना कब हुई थी आपकी? 2001 में हुई थी। ठीक है, 2001 के भाई आंकड़े की बात करें आपका, ठीक है, तो भाई इस समय की बात करें आपका तो साठ चौंतीस अस्सी तेईस, ये याद ऐसे करते हैं भाई इनको, नहीं तो वैसे आंकड़े याद नहीं होते। ये 2001 की भाई जनसंख्या एमपी की। और 2011 की बात करें भाई, अभी मैंने बताया ये कब की भाई आपकी? 2011 की। अब जनसंख्या बढ़ी कितनी है तो आप लोग इसको घटा लो भाई, घटाओगे आपका, ठीक है, इतनी जनसंख्या आपको मिलेगी कि भाई 2001 में इतनी थी, 2011 में इतनी है, तो बढ़ी कितनी है? तो एक करोड़ बाईस लाख अठहत्तर हजार सात सौ छियासी, इतनी जनसंख्या एमपी की बढ़ी है। परसेंटेज के हिसाब से अगर आप देखोगे, ठीक है, परसेंटेज तो भाई आप निकाल लोगे ना इसका, ऐसे निकालते हैं भाई, ये कुल जनसंख्या, इंटू हंड्रेड, जब आप इस निकालोगे आपका तो ये आएगा इतना, ठीक है, बीस दशमलव तीन चार प्रतिशत ये आपका इतना आएगा। यानी 2001 से 2011 के बीच कितने प्रतिशत जनसंख्या वृद्धि हुई, यानी दस की, दस की मतलब दस, ठीक है, दस की जनसंख्या वृद्धि दर कितनी है मध्य प्रदेश की, यानी 10 वर्ष के अंतराल में मध्य प्रदेश में कितने प्रतिशत जनसंख्या बढ़ी है, तो कितना बोलोगे आप, बीस दशमलव तीन चार प्रतिशत जनसंख्या बढ़ी है। और ये प्रतिशत कितना है आपका, इतना है एक करोड़ बाईस लाख अठहत्तर हजार सात सौ छियासी। प्रतिशत के हिसाब से पूछा जाए तो कितना बोलोगे भाई, बीस दशमलव तीन चार प्रतिशत जनसंख्या में वृद्धि हुई। इतनी जनसंख्या बढ़ी है भाई मध्य प्रदेश में। ये 10 वर्षीय दस की जनसंख्या वृद्धि दर है हमारे मध्य प्रदेश का, ठीक है, टोटल। तो इतना आप याद रखोगे भाई। अगर पुरुष पूछा जाए, ये तो भाई 2011 का हो गया आपका टोटल यहां पे, ठीक है, टोटल। अब इसमें पुरुष की पुरुष वृद्धि दर कितने प्रतिशत हुई भाई, ये तो टोटल एमपी की, जिसमें पुरुष महिलाएं दोनों हैं। लेकिन अगर पुरुष वृद्धि दर आपसे पूछा जाए, ठीक है, तो आप याद रखोगे पहले तो पुरुष कितने हैं, ये आपके पुरुष तीन करोड़ छिहत्तर लाख बारह हजार तीन सौ छह, ये इतने पुरुष हैं भाई मध्य प्रदेश में। अगर आप परसेंट की बात करोगे आपका तो इक्कीस दशमलव छह प्रतिशत, इक्कीस दशमलव छह प्रतिशत जनसंख्या वृद्धि हुई है भाई। इतने पुरुष नहीं है, ये ध्यान रखोगे आप, ठीक है, इतने पुरुष नहीं है। ये तो आपके पुरुष हो गए कि मध्य प्रदेश में इतने हैं, लेकिन 2001 से 2011 तक आते आते कितने प्रतिशत पुरुषों में वृद्धि हुई, तो कितने प्रतिशत पुरुषों में हुई, इक्कीस दशमलव छह प्रतिशत वृद्धि हुई। यानी कितने प्रतिशत बढ़े हैं भाई। अब आप चाहो तो टोटल का निकाल लो इक्कीस दशमलव छह प्रतिशत, समझ में आ जाएगा कि इतने पुरुष बढ़े हैं। आया समझ में आपको? ठीक है भाई, इतना आप गणित लगा लेना आपका। भाई मैंने इतना बताया कि इक्कीस दशमलव छह प्रतिशत पुरुषों में वृद्धि हुई है 2001 से 2011 के बीच में, ठीक है। महिलाओं की बात करें और ये आपका उन्नीस दशमलव छह प्रतिशत। ठीक है भाई, ये तो पुरुष टोटल एमपी में कितने हैं? मध्य प्रदेश में पुरुषों की संख्या इतनी है, मध्य प्रदेश में महिलाओं की संख्या इतनी है। 2001 से 11 के बीच कितने प्रतिशत पुरुषों में वृद्धि हुई? तो कितना बोलोगे? इक्कीस दशमलव छह। महिला वृद्धि दर कितनी बोलोगे? उन्नीस दशमलव छह। पुरुष महिला नहीं पूछे, सिर्फ मध्य प्रदेश की पूछे कि मध्य प्रदेश में 2001 से 11 के बीच कितने प्रतिशत वृद्धि दर हुई जनसंख्या, तो कितना बताया भाई मैंने? बीस दशमलव तीन चार प्रतिशत। इतना आप याद रखोगे। पुरुष का आ जाए तो इक्कीस दशमलव छह, महिला का पूछे तो उन्नीस दशमलव छह। तो इतना तो भाई सबसे पहले आपको याद करना ही है, ठीक है, इतना आपको याद हुआ तो भाई अब देखो टोटल जनसंख्या कितनी भाई एमपी की, इतनी, बराबर कितने प्रतिशत हो गई? सौ प्रतिशत। अब इसमें पुरुष, ठीक है, अब पुरुष जो है ये कितने प्रतिशत हैं, ठीक है, तो ये आपका इक्यावन दशमलव बयासी आठ दो प्रतिशत, ठीक है। महिला, अब ये तो भाई निकाल ही सकते हो ना, इतना तो सौ में से इतना तो घटा सकते हैं भाई, कितना होगा आपका अड़तालीस दशमलव वन एट यानी अठारह अड़तालीस दशमलव एक आठ प्रतिशत, ठीक है। तो ये परसेंट भी आप याद रखोगे। कुल जनसंख्या सौ प्रतिशत भाई अपने आप में वो सौ प्रतिशत है। इतनी जनसंख्या में पुरुष इतने हैं तो कितने हो गए भाई? इक्यावन दशमलव आठ दो प्रतिशत। महिला इतनी है मतलब अड़तालीस दशमलव एक आठ प्रतिशत महिलाएं हैं। आया समझ में? तो भाई ये आपको याद रखना है इनका प्रतिशत भी। इसके बाद भाई आपको याद रखना है, जैसे मैंने बोला कि भाई मध्य प्रदेश में दस की यानी दस वर्ष का जो अंतराल था उसमें कितने प्रतिशत जनसंख्या में वृद्धि हुई, कितनी? बीस दशमलव तीन चार प्रतिशत इतनी वृद्धि हुई। अब भाई हमारे यहां दो क्षेत्र हैं, आपको पता है, पहला ग्रामीण क्षेत्र और दूसरा आपका शहरी क्षेत्र। तो टोटल वृद्धि इतनी है, लेकिन क्वेश्चन क्या आता है कि ग्रामीण क्षेत्रों में 10 वर्षीय यानी दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर कितनी है? ग्रामीण क्षेत्रों में कितनी जनसंख्या बढ़ी, शहरी क्षेत्र में कितनी जनसंख्या बढ़ी? तो ग्रामीण क्षेत्र जो है आपका ये अठारह दशमलव छह प्रतिशत, कितना? अठारह दशमलव छह प्रतिशत। अगर शहरी आपसे पूछा जाए तो पच्चीस दशमलव एक प्रतिशत। अब आप खुद बताओ, ग्रामीण इलाके में ज्यादा जनसंख्या बढ़ी है या शहरी में? स्वाभाविक है भाई, पच्चीस दशमलव एक प्रतिशत मतलब शहरी में। आया समझ में? ठीक है भाई, शहरी क्षेत्रों में ज्यादा जनसंख्या वृद्धि दर है भाई पच्चीस दशमलव एक, और ग्रामीण क्षेत्र में कितनी है? अठारह दशमलव छह प्रतिशत। तो ये चीजें भाई आपको याद रखना है, ग्रामीण और शहरी। और टोटल तो पता है बीस दशमलव तीन चार, ग्रामीण में कितनी बढ़ी है और शहरी शहर में कितनी है, तो आपको ये भी याद रखना है भाई। ठीक है, अब देखो मध्य प्रदेश में टोटल जनसंख्या तो हमको पता है कितनी है, ये भाई टोटल जनसंख्या। अब जनसंख्या के दृष्टिकोण से मध्य प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है आपको याद रखना है। तो सबसे पहले तो भाई आपका यूपी, उत्तर प्रदेश, फिर आपका महाराष्ट्र, फिर आपका बिहार, बिहार के बाद आपका पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल के बाद आंध्र प्रदेश, और आंध्र प्रदेश के बाद हमारा मध्य प्रदेश। ठीक है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा और ये आपका छठवां। लेकिन भाई ये 2011 के हिसाब से मैं बता रहा हूं, और 2011 के बाद आपको पता है आंध्र प्रदेश आपका टूट चुका है। आंध्र प्रदेश से कौन सा राज्य अलग हुआ? तेलंगाना। तो तेलंगाना अलग होने के बाद आंध्र प्रदेश हटा, तो मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान हो गया? पांचवा। तो आप याद रखोगे भाई कि जनसंख्या के दृष्टिकोण से हमारे देश में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान लगता है, तो कौन सा स्थान बोलोगे आप? पांच, कि भाई पांचवा स्थान लगता है। तो ये आपको जनसंख्या के दृष्टिकोण से याद रखना है भाई, आपका कौन से नंबर पे आ रहा है? पांचवें नंबर पे आ रहा है। ठीक है, इसके बाद भाई आज का जो लास्ट टॉपिक है ये आपको ध्यान से रखना, ध्यान में। जनसंख्या की दृष्टि से सर्वाधिक बड़ा जिला, ठीक है। तो यहां पे भाई आपको पांच पांच जिले याद रखना है, क्योंकि होता क्या है अधिकतर हम सबसे ज्यादा सबसे कम पढ़ के जाते हैं और वो ऑप्शन में मिलता ही नहीं है। टेंशन में आ जाते हैं भाई हमने तो पढ़ के आया, ऑप्शन में है ही नहीं। क्वेश्चन यही रहेगा कि जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला, तो वो ज्यादा वाला नहीं देगा, उससे कम वाला भी तो दे सकता है भाई। तो आपको पांच पांच जिले याद रखना है और आपके पास लोकेशन है, लोकेशन के हिसाब से आप बिल्कुल याद कर लो। आया समझ में? ठीक है भाई, जैसे पहला तो यहां याद रखोगे आप सर्वाधिक जनसंख्या वाले जिले, सर्वाधिक जनसंख्या वाले जिले, पहला आपका इंदौर, दूसरा जबलपुर, तीसरा सागर, चौथा भोपाल, पांचवा रीवा। ठीक है, इंदौर आपका बत्तीस लाख, ठीक है, जबलपुर चौबीस लाख, सागर तेईस लाख अठहत्तर हजार, तेईस लाख इकहत्तर हजार, तेईस लाख पैंसठ हजार। ठीक है, पैंसठ हजार के बाद भी कुछ जनसंख्या है, ठीक है, आंकड़ों आंकड़े हैं हमारे पास, तो ये आप याद रखोगे भाई लोकेशन से, ऐसे याद नहीं होंगे जिंदगी में, आपको लोकेशन से याद रखना है आपका। जैसे मैंने बोला सर्वाधिक जनसंख्या इंदौर में, फिर जबलपुर में, सागर, भोपाल और रीवा, बत्तीस चौबीस तेईस तेईस, सब कैसे याद रखना है भाई इनको? भाई आपको लोकेशन से याद रखना है। भाई आपको लोकेशन पता है सभी की, जैसे आपका इंदौर, इंदौर के बाद आपका जबलपुर, जबलपुर के बाद आपका सागर, भोपाल और ये आपका रीवा। ये आप नक्शे में एक बार भर, भरना गारंटी, जिंदगी भर नहीं भूलोगे आप। कितना? चौबीस लाख, बत्तीस लाख, कितना? चौबीस लाख, तेईस लाख, तेईस लाख और तेईस लाख। आया समझ में? ठीक है, तो इतना भाई आपको याद रखना है। हमारी अगली क्लासेस जो रहेगी उसमें हम सर्वाधिक, अभी तो सर्वाधिक पढ़े, फिर न्यूनतम जनसंख्या वाले जिले, जनसंख्या घनत्व, आपका लिंगानुपात, जनसंख्या वृद्धि दर और साक्षरता, ये पांच टॉपिक और है भाई, तो वो हमारी अगली क्लास में हम कंप्लीट करेंगे। धन्यवाद।